हाई दोस्तो मैं हूँ आपका दोस्त महमत आविश और आज के हमें स्पेचल वीडियो में बात करने वाले हैं वो ऐसी पाँच चीजे जो हर किसी इंसान के पास होना ही चाहिए तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं यह वो पाँच चीजे ऐसी हैं जो हमारा लेविल यहां से यहां पहुचा देंगी तो सबसे पहले बात करती हैं वाच की यह वाच अगर मान लिजिए कोई इंसान है ऐसे करके कर लुक दे रहा है और यह वाच नहीं है उसके हाथ में तो इतना ज़ादा अच्छा नहीं लगेगा अगर हमारे हाथ में वाच होती है तो सामने वाला इंसान जो होता है वो कहता है यार बंदा मस्त है एकदम अच्छा दिख रहा है जो watch होती है जब सामने वाले इंसान देखता है तो कहता है यार इसके पास watch है इसको टाइस से time boost है तो ये भी एक बहुत अच्छा point है दूसरे point की बात करते हैं glasses ग्लासिज एक वो चीज है जो हमारा हमें भीड से अलग दिखा देती है अगर glasses नहीं होंगे किसी के चैरे पर तो normal लगेगा अगर glasses हमने पैने हुए होंगे बहर तो हम बहुत अच्छे दिखेंगे बट ये दियान जरूर रखें कि जो हमारा चैरा है उसी साबसे में glasses पैनने आए जिस साइस होना आपने तीसरे बात करते हैं दियू की या एक इतर की जब हम दियू लगाते हैं या इतर लगाते हैं अपनी body पर जब हम कहीं पार्टी में जाते हैं अगर हमारे पास ते वो खुश्बू आती है अच्छी खुश्बू आती है तो हर कोई इंसान हमारे पास आना चाहेगा और हमसे बात करना चाहेगा चौते पॉइंट की बात करते हैं हमारे पास एक अच्छा सा वॉलेट होना चाहिए क्यों होना चाहिए जब हम कहीं जाते हैं मारकेट के अंदर और हम कुछ चीज खरीदते हैं जब अपनी जेम से वॉलेट निकालते हैं तो सामने वाला इनसान की नजर आपके वॉलेट पर होगी वो सुचेगा वाओ यार कित गूमने के लिए गये होंगे और अपने कीमती पैन से कुछ अपनी डायरी में लिखते होंगे तो सामने वाला इनसान सोचेगा वाओ यार कितना अच्छा बंदा है कितना टैलेंट है यार क्या कुछ नोट कर रहा है तो वो जो वो मोमेंट होगा उस मोमेंट में वो आपको भीड से अलग समझेगा तो ये पांच पॉइंट है आपके पास एक वाच होना चाहिए आपके पास ग्लास होनी चाहिए आपके पास एक अच्छी सी ड्यू या फिर एक इतरे होनी चाहिए और वालिट होना चाहिए एक अच्छा सा और एक पैन होनी चाहिए तो ये पांच च वीडियो को और हमारे चैनल सब्सक्राइब भी कर देना तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में टेक केर बाइबाइब